अस्सलाम वालेकुम। आज बनाएंगे बिना ओवन, बिना Maida, सिर्फ एक कप गेहूं के आटे से बन जाने वाला एक टेस्टी सा मार्की स्टाइल चॉकलेट cake की रेसिपी। और इसको बेक करने के लिए मैं यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ पैन का और इस cake को बना रही हूँ मैं mother's day पे, जो बहुत ही ज़्यादा स्पेशल होता है। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने लिया था एक बड़ा कप दूध। दूध को मैंने रूम टेम्परेचर पे रख लिया था, दूध नॉर्मल है। और उसके बाद मैंने डाला एक बड़ा कप कॉफ़ी पाउडर और इसमें डालेंगे एप्पल विनेगर, छोटा एक चम्मच मैंने एप्पल विनेगर डाला है। आपके पास विनेगर ना हो तो आप सिर्फ दो बूंद नींबू का रस भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से दूध को फेंट लिया है और इधर हमारा बटर मिल्क बनके तैयार है। तो आज मैं एग का यूज़ नहीं कर रही हूँ, तो सीधा मैंने यहाँ पे इसके ऊपर छन्नी रख लिया है क्योंकि हम ज़्यादा बर्तन गंदे नहीं करेंगे। तो यहाँ पे मैंने लिया था एक बड़ा कप गेहूं का आटा। आप चाहे तो Maida भी ले सकते हैं, नहीं तो सारा आप आधा गेहूं का आटा, आधा आटा, आधा Maida भी ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आटे को अच्छे से छान लिया। आटा मैं इसलिए छान रही हूँ कि आटा हमारा महीन हो और गुठलियाँ टाइप नहीं बने, इसलिए मैंने यहाँ पे आटे को छान लिया। आप चाहे तो सारी चीज़ें को छान सकते हैं। तो उसके बाद मैंने यहाँ पे वन फोर्थ कप मैंने इसमें कोको पाउडर का यूज़ किया है। उसके बाद मैंने वन थ्री कप इसमें शक्कर का यूज़ किया है। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से इसको डाल लिया है शक्कर को। आप शक्कर की क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें बेकिंग पाउडर लिया है, आधा छोटा चम्मच इसमें बेकिंग सोडे का यूज़ कर रही हूँ। तो बेकिंग सोडे का जब थोड़ा सा यूज़ करें क्योंकि ना ज़्यादा भाते हैं तो फटने लगता है cake को, जो भी चीज़ में आप यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद मैंने एक बड़ा चम्मच इसमें वेनिला एसेंस का यूज़ किया है। इसमें स्मेल बहुत ही अच्छी आती है, इसीलिए मैंने यहाँ पे इसको सारे चीज़ों को हमें अच्छे से फेंट लेना है। तो एक कप दूध मैंने पहले ही डाला था और मैंने यहाँ पे ना फिर से आधा कप मैंने दूध निकाल लिया था। उसको हम थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। मुझे ना एक cake बनाने के लिए इस दो कप दूध का यूज़ तो हुआ है, सिर्फ थोड़ा सा मुझे बचा था दूध, तो थोड़ा सा मुझे कम लगा था। तो यहाँ पे मैंने ना आ, जो सारी चीज़ें मैंने ली थी उसको हमें अच्छे से फेंट लेना है, एकदम फ्लफ़ी सा इसका क्रीमी सा एकदम अच्छा सा एक आटा बन जाए, मतलब कि बैटर बन जाए आटा। तो यहाँ पे मेरा अच्छे से आटा बन गया। अब इसको रख ले रही हूँ मैं साइड में। उसके बाद मैं यहाँ ले रही हूँ पैन। तो मैंने बहुत सारी रेसिपीज़ आपको cake की बताई हुई है। मैंने यहाँ पे ना कढ़ाई में बेक करके बताया था, ओवन तो हमारे पास नहीं है। मैंने यहाँ पे कढ़ाई में आपको बहुत बार बेक करके दिखाया। आज मैं आपको पैन में बेक करके दिखाऊंगी। इसके लिए मैंने यहाँ पे ना कढ़ाई में एक चम्मच इसमें तेल डाला है। आप चाहे तो इसमें घी का यूज़ कर सकते हैं, घी भी लगा सकते हैं। उसके ऊपर मैंने बटर पेपर लगा लिया है। बटर पेपर को मैंने यहाँ पे अच्छे से चिपका दिया है। तो मैंने सिर्फ एक ही गलती कर दी थी इसमें कि मैंने ना जो हमने बैटर आटे का बैटर बनाया उसमें मैंने तेल का यूज़ नहीं किया था। मैंने आज सोचा बिना तेल का मैं बना के देखूं तो कैसा बनता है। तो मैंने यहाँ पे गलती हो गई कि तेल भाना ही इसमें बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आप बटर पेपर लगा रहे हैं उसके पहले थोड़ा सा ज़्यादा तेल आप इसमें लग, लगाना पड़ेगा आपको, नहीं तो आपका cake थोड़ा सा ये हो जाएगा। आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा गलती मेरी कहाँ हुई है। तो यहाँ पे मैंने सारे बैटर को ना पैन में डाल लिया है अच्छे से और इसको अच्छे से सेट कर लेंगे। तो मैंने यहाँ पे गैस को चालू कर लिया है और हमें इसे लो फ्लेम कर लेना है, एकदम ज़ीरो लो फ्लेम कर लेना है और हम डायरेक्ट पैन को आ, सीधा चूल्हे पे रख लेंगे। आपका पैन ना थोड़ा सा पतले तले का है तो आप इसमें एक तवा रखिए फिर उसमें रखिए। तो यहाँ पे मेरा सिर्फ दस मिनट में मेरा cake बेक होके तैयार हुआ है। तो अच्छे से बेक हो गया था। मैं यहाँ पे टुप्पे से आपको चेक करके भी दिखा देती हूँ, बहुत ही अच्छे से cake हमारा बेक हो गया था। ये पानी हल्का सा ना इसमें थोड़ा सा जो हमारा प्लेट था उसके ऊपर से पड़ा था, तो हम कढ़ाई को निकाल लेंगे। एक भांडे में थोड़ा सा पानी लेंगे क्योंकि हमें चॉकलेट गनाश बना लेना है। तो यहाँ पे मैंने पानी गर्म होने के लिए रख लिया है। इधर लिया था मैंने डार्क कंपाउंड चॉकलेट लिया था मैंने, तो इसको हम मैंने थोड़ा सा काट लिया है क्योंकि ना चॉकलेट बना रहे हैं तो थोड़ा सा मैं ज़्यादा काट ले रही हूँ चॉकलेट को। चॉकलेट जल्दी कट नहीं रहा था। और ये चॉकलेट की रेसिपी इतनी ज़्यादा पसंद आएगी आपको क्योंकि बहुत ही जल्दी बनने वाली रेसिपी है। इसको आप एक बार ज़रूर बना के ट्राई करना, बहुत ही पसंद आएगी। जब भी आप इसको बनाएं मुझे कमेंट करके बताना तो आपको एक चॉकलेट की cake की रेसिपी कैसी लगी। तो सारा चॉकलेट मैंने यहाँ पे काट लिया है। अब हम इसको बॉल में डाल लेंगे। मैंने यहाँ पे एक कांच का बॉल लिया था, आप चाहे तो प्लास्टिक का वगैरह भी ले सकते हैं। उसमें मैंने एक क्यूब बटर का डाल लिया है। तो हमें इसे सीधा ना जो हमने पानी गर्म करने के लिए रख लिया था वहाँ पे हम इसको रख लेंगे। कटोरी को मैं सीधा पानी गर्म पानी में रख ले रही हूँ। इस तरह से हमें इसको चम्मच से चलाते रहना है। आपका जो चॉकलेट है ना जल्दी पिघल जाएगा जब आप गर्म पानी रख रहे हैं। तो मैंने यहाँ पे गैस को बंद कर लिया था, गर्म बहुत ज़्यादा हो गया था पानी इसीलिए। तो यहाँ पे मैंने अच्छे से चॉकलेट को पिघला लिया है और इसके बाद मैं इसमें डाल रही हूँ अमूल क्रीम। मैंने यहाँ पे अमूल क्रीम का यूज़ किया है, मैंने ना पहले नहीं डाला था, बाद में मैं इसमें थोड़ा सा अमूल क्रीम का यूज़ कर रही हूँ। जो चॉक हम जो हमारा चॉकलेट गनाश है ना बहुत ही ज़्यादा शाइनिंग जैसा चमके, cake के ऊपर एक शाइन आती है ना तो वो आएगी। तो बटर और आपको अमूल क्रीम इसमें डालना ही है। मैं यहाँ पे आज ना दूध का यूज़ नहीं करी हूँ, मैं तो जब भी मैं गनाश बनाती हूँ तो दूध का यूज़ करती हूँ। तो यहाँ पे अच्छे से क्रीम डाल के ना अच्छे से चॉकलेट को पिघला लेंगे। तो यहाँ पे हमारा चॉकलेट अच्छे से पिघल गया है, बहुत ही अच्छे से चॉकलेट गनाश बन गया था। और मेरी ये रेसिपी में आपको कुछ भी समझ में नहीं आ रहा है तो कमेंट करके बताना कि मेरी कहाँ गलती हो रही है, तो मैं इसको सुधारने की कोशिश करूँगी और आपके लिए नई नई ऐसी रेसिपीज़ लाती रहूँगी। और आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही तो मुझे प्यारा प्यारा कमेंट करके ज़रूर बताना और आप कहाँ से देख रहे हैं ये भी मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो यहाँ पे हमारा cake अच्छे से ठंडा हो गया है, आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छे से ठंडा हो गया था। हमें cake को ठंडा करके ट्रांसफ़र कर लेना है।
तो मैंने आपसे कहा था कि, कि मेरी एक गलती हो गई थी जो ये गलती मेरी ये है कि मैंने ना पैन को जब मैंने तेल नहीं यूज़ किया था बैटर में डालने के लिए तो मैंने तेल बहुत ही कम लगाया था जो नीचे मैं पैन में बटर पेपर लगा रही थी तब तो थोड़ा सा पेपर ना चिपक गया था। तो आप ज़्यादा ऑयल लगाते हैं तो चिपकेगा नहीं। तो नहीं तो आप बैटर में तेल भी कभी यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने सोचा बिना तेल का बना के देखते हैं तो होता भी है या नहीं। cake तो बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी बना था। तो मैंने यहाँ पे cake के ऊपर अच्छे से चॉकलेट गनाश लगा लिया और मैंने यहाँ पे happy mother's day भी लिख दिया था। तो मैंने यहाँ पे छोटा सा हार्ट बनाने की कोशिश करी, ऐसे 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 कैसे भी बन गया था टेढ़ा मेढ़ा, मगर बहुत ही ज़्यादा प्यारा लग रहा था cake, एकदम बहुत ही प्यारा लुक आया था, बहुत ही ज़्यादा। तो यहाँ पे मैंने थोड़े से मेरे पास डेकोरेशन करने वाले चीज़ें थी तो मैंने उससे से सिंपल सा चॉकलेट गनाश से गिनाश करके इसमें happy mother's day लिख के और ये देख सकते हैं आप मेरा कितना प्यारा सा cake बन के तैयार है। और ये cake बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्पॉन्जी बना था, सिर्फ मेरी एक ही गलती हुई थी जो मैं आपको बता चुकी हूँ, वो आप गलती मत करना। क्या आप भी इस mother's day पे इस cake को बनाना चाहेंगे? मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। और आप भी इस इस तरह से कुछ ना कुछ mother's day पे अपनी माँ को बना के ज़रूर थोड़ी सी छोटी सी आप खुशी दे सकते हैं। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना, लाइक करना और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना।